बॉलीवुड के पहले सुपरस्टार कहे जाने वाले एक्टर rajesh khanna की पर्सनल लाइफ हमेशा से लोगों की दिलचस्पी का टॉपिक रही है। पत्नी डिम्पल कपाड़िया संग उनका एज गैप, टूटा रिश्ता और अंजू महेंद्रू के साथ उनका लंबा रिलेशन rajesh khanna की जिंदगी का हर हिस्सा उनके चाहने वालों की उत्सुकता का कारण रहा है। इस वीडियो में जो किस्सा आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं, वो एक्टर की गर्लफ्रेंड रही अंजू महेंद्रू से जुड़ा हुआ है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार साल 1966 में सबसे पहली बार rajesh khanna की मुलाकात अंजू महेंद्रू से हुई थी। कहते हैं कि पहली नजर में ही rajesh khanna और अंजू महेंद्रू को एक दूसरे से प्यार हो गया था। rajesh khanna तब इंडस्ट्री के सुपरस्टार थे, वहीं तब अंजू अपने करियर के शुरुआती फेज में थीं। फिल्म इंडस्ट्री और मीडिया की नजर में वो सिर्फ सुपरस्टार की गर्लफ्रेंड थीं। रिपोर्ट्स के मुताबिक हर शाम को rajesh khanna के बंगले आशीर्वाद में खन्ना दरबार सजाया जाता। इस दरबार को सुपरस्टारडम के साथ उनकी जिंदगी में आए नए दोस्त बैठक जमाते थे। पार्टी में आए मेहमान एक्टर की खूब तारीफ करते थे। इन सबके बीच rajesh khanna अंजू को वक्त नहीं दे पाते। जब rajesh khanna अपनी पार्टियों में व्यस्त हुए तो अंजू ने भी पार्टियों में समय काटना शुरू कर दिया। वह भी अपने दोस्तों के साथ पार्टियां करती और दोस्तों से मिलती जुलती रहती। हालांकि अंजू का अपने दोस्तों से मिलना और पार्टी करना काका को पसंद नहीं आता और उन्होंने अंजू पर वक्त न देने का इल्जाम लगाना शुरू कर दिया। अपने एक इंटरव्यू में अंजू महेंद्रू ने कहा था कि वो मुझ पर इल्जाम लगाते थे कि मुझे अपनी पार्टियों और दोस्तों से फुर्सत नहीं, लेकिन जब भी मैं उनसे मिलने जाती थी वो अपने चमचों से घिरे रहते थे। मैंने उनसे कहा कि मुझे प्राइवेसी चाहिए, कम से कम जब मैं उनसे मिलने आऊं उस समय तो वो अपने चमचों को दूर रखें, लेकिन वो चमचे हमेशा उन्हें घेरे रहते थे। दरअसल राजेश को उन लोगों की जरूरत थी। हालांकि अंजू का कहना सही था, क्योंकि rajesh khanna को सच में उन लोगों की जरूरत थी जो उनकी बिना किसी शर्त हर वक्त तारीफ करते रहें।